नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime News24 और मैं हूं आपके साथ शुभांगी मिश्रा। चेन्नई के एक अस्पताल ने एक ऐसे व्यक्ति का इलाज करने के लिए सफलतापूर्वक शल्य चिकित्सा करने का दावा किया है जो दो साल से दुर्लभ प्रकार के टिनिटस से पीड़ित था। आपको बता दें कि टिनिटस एक ऐसी बीमारी है जिसमें आप एक या दोनों कानों में रिंगिंग या अन्य शोर का अनुभव करते हैं। चेन्नई स्थित अस्पताल ने 26 वर्षीय व्यक्ति के इलाज के लिए एमवीडी यानी कि माइक्रोवास्कुलर डीकम्प्रेशन सर्जरी सफलतापूर्वक करने का दावा किया है, जो दो साल से एक दुर्लभ रूप से टिनिटस से पीड़ित था। 26 वर्षीय वेंकट के लिए पिछले दो साल नींद की रातों से भरे हुए थे। ये सब अप्रैल 2019 में शुरू हुआ जब वेंकट ने अपने कानों में लगातार बजने वाले शोर का अनुभव करना शुरू किया। उसको सोने, काम पर ध्यान केंद्रित करने या अध्ययन करने में काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता था। वेंकट ने कहा, मैं सो नहीं सकता था और मुझे अपने कान के पीछे एक टेबल फैन रखना पड़ता था और मुझे सोने में मदद करने के लिए बहुत सारी व्यवस्था करनी पड़ती थी। मैं पढ़ाई या काम पर ध्यान नहीं दे पा रहा था। पिछले दो वर्षों में वेंकट ने कई ENT यानी ईयर, नोज और थ्रोट के डॉक्टरों से मुलाकात की, लेकिन कोई भी निदान नहीं कर सका कि वह कानों में लगातार बजने का अनुभव क्यों कर रहा था। डॉक्टरों के अनुसार उसके सुनने की क्षमता बिल्कुल सामान्य थी। डॉक्टर श्रीधर ने माइक्रोवास्कुलर डिकम्प्रेशन नामक एक अति विशिष्ट सर्जरी की, जो एक प्रक्रिया है जिसे नियमित रूप से ट्राइजेमिनल न्यूराल्जिया कहते हैं। नसों के संपीड़न के कारण चेहरे पर झटके जैसा दर्द के इलाज के लिए किया जाता है। भारत में पहली बार टिनिटस के इलाज में एमवीडी का सफलतापूर्वक उपयोग किया गया था। डॉक्टर श्रीधर ने कहा, एक विस्तृत परीक्षा के बाद ये निदान किया गया था कि श्रवण तंत्रिका को नष्ट करने वाली धमनी ये समस्या पैदा कर रही थी। डॉक्टर श्रीधर ने कहा, टिनिटस के लिए इस सर्जरी को करते समय मुख्य मुद्दा यह है कि अगर इसे अत्यधिक सटीकता के साथ नहीं किया जाता है तो मरीज बहरा हो सकता है और चेहरे की कमजोरी भी पैदा कर सकता है। वेंकट ने बताया कि सर्जरी के लगभग एक महीने बाद ये दो सालों से मेरे कानों में बजने वाली आवाज़ सच में मेरे जीवन और कामों से अब कोसों दूर है। मेरी समस्या से राहत पाने में मेरी मदद करने के लिए मैं एमजीआर हेल्थकेयर में डॉक्टर श्रीधर और उनकी टीम का आभारी हूँ। मैं बहुत बेहतर महसूस करता हूँ। मैं अब सामान्य जीवन जी पा रहा हूँ। Prime News24 के लिए शुभांगी मिश्रा की रिपोर्ट।